हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त संदीप और स्वागत है आपके मेरे चैनल में, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन पर। और दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि जो सीएफजी होती है उसके लिए दो इंपॉर्टेंट नॉर्मल फॉर्म पर डिस्कस किया जाता है। जैसे कि पहला होता है चॉम्स्की नॉर्मल फॉर्म, जिसको हम शॉर्ट में सीएनएफ बोलते हैं, और सेकंड होता है Greibach normal form GNF. CNF पर हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, तो इस वीडियो को आप जरूर देख लीजिएगा। आज हम डिस्कस करने वाले हैं GNF पर। तो यहाँ पर भी क्या है, हमारे पास एक कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर है और यदि उसमें हर एक प्रोडक्शन यदि इस फॉर्म में दिया हुआ है तो वो किस में माना जाएगा, GNF में माना जाएगा। अब यहाँ पे फॉर्म क्या दिया हुआ है, ए प्रोड्यूस ए एक्स, और यहाँ पे जो स्मॉल ए है वो क्या है, टर्मिनल है, और जो एक्स है वो क्या है, वेरिएबल है। ठीक है, अब यहाँ पे वेरिएबल के ऊपर स्टार लगा हुआ है, इसका मतलब यहाँ पे ये एप्सिलॉन भी हो सकता है, नल भी हो सकता है। ठीक है, इसका मतलब ये है कि यदि आपका प्रोडक्शन इस फॉर्म में दिया हुआ है, अब इस फॉर्म का मीनिंग क्या होगा कि या तो यहाँ पे सिंगल कोई टर्मिनल हो सकता है, या फिर यदि सिंगल टर्मिनल के बाद कुछ है तो वो क्या हो सकता है, वेरिएबल ही हो सकता है। ठीक है, यदि इस फॉर्म में दिया हुआ है तो वो क्या कहलाएगा, GNF में कहलाएगा। इसके अलावा यहाँ पे एक और प्रोडक्शन हो सकता है, एस प्रोडक्शन एप्सिलॉन, लेकिन ये तभी हो सकता है जब एप्सिलॉन लैंग्वेज का पार्ट हो, अदरवाइज सिर्फ ये वाला फॉर्म ही हो सकता है। ठीक है, एग्जाम्पल मान लीजिए यहाँ पे पहला एग्जाम्पल देखते हैं, S production A A B और यहाँ पे है एप्सिलॉन, फिर यहाँ पे लिखा हुआ है ए बी सी, फिर यहाँ पे है बी बी और सी से है स्मॉल सी। ठीक है, अब इसको देखकर ये बताइए कि ये GNF में है या नहीं है। तो देखिए क्या फॉर्म है हमारे पास, स्टार्टिंग किससे हो सकती है, हमेशा टर्मिनल से। तो यहाँ पे स्टार्टिंग किससे हो रही है, टर्मिनल से। उसके बाद क्या है, एक्स, और एक्स किसमें बिलोंग कर रहा है, वेरिएबल में। तो यहाँ पे ए और बी दोनों किसमें बिलोंग कर रहे हैं, वेरिएबल में, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब ये जो फॉर्म है ये इसको जस्टिफाई कर रहा है। और यहाँ पे एप्सिलॉन है, स्टार्ट वेरिएबल से एप्सिलॉन प्रोड्यूस हो सकता है, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो ये एप्सिलॉन किसमें है, ग्रामर के पार्ट में है। अब यहाँ पे है ए से small B capital C, small B क्या है, टर्मिनल है, और कैपिटल सी क्या है, वेरिएबल है। बी से बी, बी क्या है, टर्मिनल, सी से सी, सी क्या है, टर्मिनल, और इसके बाद कुछ नहीं है, इसका मतलब वेरिएबल के ऊपर स्टार जो लगा हुआ है इसका मतलब यहाँ पे एप्सिलॉन हो सकता है। ठीक है, तो ये पूरे के पूरे प्रोडक्शन किस फॉर्म में है, इस फॉर्म में दिए हुए हैं, इसलिए किस कैटेगरी में है, GNF में दिया हुआ है। ये जो ग्रामर दी हुई है किसमें है, GNF में है। सेकंड एग्जांपल देखते हैं, मान लीजिए यहाँ पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है एस प्रोड्यूस ए बी, और फिर लिखा हुआ है ए प्रोड्यूस ए ए बी बी और स्मॉल बी, और फिर यहाँ पे लिखा हुआ है बी से बी। अब ये GNF में है या नहीं, तो देखिए यदि आप ए ए देखते हैं, बी बी देखते हैं और बी देखते हैं और उसके बाद बी प्रोड्यूस बी देखते हैं, तो ये सारे जो प्रोडक्शन दिख रहे हैं ये सारे के सारे GNF में है, लेकिन ये GNF में नहीं है क्योंकि यहाँ पे दो वेरिएबल का कॉम्बिनेशन हो रहा है डायरेक्टली। यहाँ पे स्टार्टिंग किससे होनी चाहिए, हमेशा स्टार्टिंग में एक टर्मिनल हमको चाहिए, तो यहाँ पर है नहीं है। अब इसको हम कन्वर्ट करेंगे, तो कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एस प्रोडक्शन। अब दिक्कत इसी में है, तो हम क्या करेंगे, ए में जितना भी रिप्लेसमेंट है वो यहाँ पे कर देंगे। तो ए को हम किस किस से रिप्लेस कर सकते हैं, इन तीन से रिप्लेस कर सकते हैं, तो तीनों से रिप्लेस यहाँ पे कर देंगे। तो सबसे पहले ए को हम रिप्लेस करेंगे स्मॉल ए कैपिटल ए से, तो यहाँ पर आ गया स्मॉल ए कैपिटल ए, साथ में क्या है, बी है। ओके, फिर किससे रिप्लेस करेंगे, बी बी से, तो यहाँ पर आ गया बी बी और साथ में क्या चल रहा है, कैपिटल बी। फिर किससे रिप्लेस करेंगे, स्मॉल बी से, और यहाँ पे क्या चल रहा है, बी। ओके, तो हमने तीनों से रिप्लेस कर दिया। अब देखिए यहाँ पे कोई दिक्कत है क्या, नहीं है। अब यहाँ पे स्टार्टिंग किससे हो रहा है, टर्मिनल से हो रहा है, और उसके बाद क्या है, वेरिएबल है। ठीक है, ए को वैसा के वैसे लिख दीजिए क्योंकि इसमें तो कोई दिक्कत थी नहीं, ये तो ऑलरेडी GNF के फॉर्म में ही था, और यहाँ पे थर्ड प्रोडक्शन भी हमारा GNF में ही था। तो अब ये किसमें कन्वर्ट हो गया है, GNF में कन्वर्ट हो गया है। ओके फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो बस इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.